आधर निया चोहांसर के चरणों में कोटी-कोटी प्रणाम। New Diet System से जुड़े हुए सभी साथकों को प्यार भरा नमस्कार। Myself, पंड्यांदरहरी, नौर्थ गुजरात, लाखनी। मेरा मोबाइल नमबर है 97243-04267। Audio Clip No.27 साथक मित्रो, पिछले तीन दिन से हम आहार के बारे में जानकारी हासिल कर रहे हैं। मित्रो, हमने जाना आहार का प्रकार। इसमें सुक्ष्म आहार के बाते की कुद्रत की और से जो सुक्ष्म आहार हमें दिया जाता है पांच तत्वों के जरिये। आकाश प्रकाश प्रुथ्वी जल और वायू बिल्कुल फ्री में मिलता है। जो जो सजीव सुरुष्टी पांच तत्वों के जरिये आहार ग्रहन करती है। उनको जितना चाहिए उतना भरपूर मात्रा में मिलता है। जैसे सभी वनस्पतियां। वनस्पतियों का पांच तत्वों का आहार हम सब लोगों ने जाना। उनहीं वनस्पतियों पे शाकाहारी प्रानी जो है, वो अपना आहार ग्रहन करते हैं। शाकाहारी प्रानी। मित्रों हम अच्छी तरह से जानते हैं। शुर्ष्टी का सर्जन हार प्रमात्मा जो है, वो सूर्य और चंद्र के जरिये वनस्पति का पोशन करता है। गिता जी के पंद्रवे अज्याय में स्लोक बार और तेरह में कुछ ऐसी बाते कही हैं। यदा दित्य गतम तेजो जगत सयते खिलम यद चंद्रमसी पच्चागनो तत तेजो विदिमामकम। यानि सूर्य में जो तेज है, वो पूरे विश्व को प्रकाशित करता है। वो ही तेज चंद्रमें भी है, वो ही तेज अगनी में भी है। तिरवे स्लोक में बुला है, गाम विश्यच भूतानी दारिया मेहम मोजस, पुष्णा में चवशदी सर्वाहा सोमो भूत्वा रसात्मका। मतलब वो ही तेज या वो ही प्रकाश पुरुथ्वी में प्रकाशित होके, उसकी शक्ति के जरिये, सभी भूतों का यानि प्राणी मात्रों का लालन पालन रस युक्त बनके, अमरुत में चंद्रमा बनके, सभी वनस्पतियों का पोशन में करता हूं। तो ऐसे परमात्मा सूरिय और चंद्र के जरिये वनस्पतियों को भोजन पुरा करता है, भोजन देता है। और इसलिए भोजन का प्रथम आहार जो है, वो ये सुक्ष्म आहार है। सुक्ष्म आहार से ही वनस्पतियों का निर्वा होता है। तो जो शाकाहारी प्राणी है वो वनस्पतियों को अपने भोजन के स्वरूप में लेते हैं जो सुक्ष्म आहार से बना हुआ है वनस्पति आहार है वो सुक्ष्म भोजन के जरीए बना हुआ है शाकाहारी प्राणियों को वनस्पतियों के जरिए अपना भोजन प्राप्त होता है वो दूसरे प्रकार के भोजन को ग्रहन करते हैं वनस्पति है वो प्रथम करमांग का भोजन ग्रहन करते हैं पांस्तत्वों के जरिए शाकाहारी प्राणी है वो वनस्पति का भोजन के रूप में ग्रहन करते है यहां हम देखें सुक्ष्म आहार के लिए वनस्पतियों को कोई प्रयास नहीं करना पड़ता है और शाकाहारी प्राणीों को अपना भोजन ग्रहन करने के लिए प्रयास करना पड़ता है साथ-साथ वो आहार को पचाने के भी उनको जरूरत पड़ती है उसमें से जो मल बनता है उसको निसकाशित करने की भी मेहनत करनी पड़ती है साथ-साथ दुसरा भी एक आहार जिसके बारे में हमारी चर्चा बाकी थी माउसाहार शाकाहारी प्रानी भी है और माउसाहारी प्रानी भी है कुछ प्रानी ऐसे हैं जिनको शिकार करना पड़ता है उसके लिए उसे काफी मेहनत करनी पड़ती है शिकार के पीछे भागना पड़ता है बड़ी मुश्किल से शिकार उसके हाथ में आता है काफी शक्ती का व्याय करना पड़ता है बहुत लंबी मंजील काटनी पड़ती है मौसाहार है वो तिसरे कक्षा का आहार है ऐसा हम बोल सकते हैं प्रसम कक्षा का आहार जो कुद्रती सत्व तत्व से भरपूर है वो आसानी से मिलता है दूसरी कक्षा के आहार को प्राप्त करने के लिए कुछ प्रयास करना पड़ता है और तिसरी कक्षा का जो मौसाहार है उसके लिए उससे भी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और मेहनत करने के बाद भी कभी मिलता है कभी नहीं मिलता है तो जो प्रथम कक्षा का आहार है पांच तत्वों के जरिये मिल रहा है वो सबसे उत्तम आहार माना गया है इसके बाद में शाकाहार है वो मध्यम आहार माना गया है और जो मासाहार है वो कनिष्ट आहार माना गया है मनुष्यों के लिए शाका हार है फिर भी हमें ये समझना चाहिए कि सभी वनस्पतियों मनुष्यों के लिए नहीं है कुछ वनस्पतियों प्राणियों के लिए भी है और सभी वनस्पति सभी प्राणियों के लिए भी नहीं है सब लोगों के लिए अलग-अलग आहार की रचना कुद्रत के जरिये की गई है अनाज है, कठोल है, ये न तो प्रानियों के लिए है, न मनुश्य के लिए है वो सिर्फ और सिर्फ पक्षियों के लिए है, हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं पक्षियों को दात नहीं दिये हैं, उनको चांच दिये हैं, वो अनाज को चबा के नहीं लेते हैं वो साबूत दाना खा लेते हैं, मगर कुद्रत ने इनके शरीर की रिचना ऐसी बनाई हैं, वो अनाज इसका पाचन हो जाता है उसके शरीर की डिजाई ने ऐसी बनाई हैं, उसकी विष्ठा में, उसके मल में एक भी दाना नहीं निकलता है पूरा निकल जाते हैं फिर भी इसी तरह गास पश्वों का शरीर ही पचा सकता है आसानी से इसका पाचन हो सकता है फल है, मूल है, कंद मूल है, यह सब हमारा खुराक है हमारा एंजिन या हमारे देख की रिचना कुछ इसी प्रकार बनाई गई है कि वो ही आहार का पाचन हम कर सकते हैं या आसानी से वो आहार का पाचन हो सकता है कोई भी पशुपक्षी, कुदरत में उनके लिए जो आहार बनाया है वो ही आहार यदि लेता है तो सरलता से उसका पाचन हो सकता है गलत आहार लेता है या किसी दुसरे का आहार लेता है तो कभी इसका पाचन नहीं हो सकता है मगर पिछले हजारों साल से कई सालों से या यू बोले वांश परम परागत कुछ बुरी आदतों के जरिये हम सब लोग खोटे ख्यालों में ऐसे गूम हो गए हैं ऐसी ब्रह्मनाओं में हम गुस गए है कि बिलकुल उल्ट्रा ही समझा है आज तक हम लोगों ने कई प्रकार की तर्क वितर्क दलीले करने के बाद भी लोग समझने के लिए तैयार नहीं है सच क्या है जूट क्या है अच्छी तरह से हम जानते हैं जैसा आहार ऐसी डकार जैसा अन वैसा तन जैसा अन वैसा मन यह सभी चीजे हम जानते हैं फिर भी जानने के बाद भी उसमें बड़लाव लाने की हम कोशिश नहीं कर रहे हैं और बिल्कुल गलत आहार आज तक हम लेते आ रहे हैं यहां पर अच्छी तरह से हमें समझ लेना चाहिए कि सभी को जो अपना आहार होता है वो ही आहार लेने से न कोई रोग का सामना करना पड़ता है उसको पचाने के लिए न कोई मेहनत करनी पड़ती है अच्छी तरह से हम जानते हैं कुद्रत के सहारे जिने वाले पशुपक्षियों में आहार के बारे में कभी कोई गलती नहीं होती है यदि गलती कोई करता है तो वो इनसान ही करता है वो कुद्रत ने अपने लिए जो आहार बनाया है उसके साथ तो छेरचानी करता है मगर सभी पशुपक्षियों के लिए जो आहार है उसको भी अपने भोजन में लेने का प्रयत्न उन्होंने किया है जैसे कि मासाहार जो कनिष्ठ भोजन है बिलकुल मासाहार करने वाले पशुओं और पक्षियों की रचना ही कुद्रत ने अलग बनाई है उन लोगों को कुछ ऐसा विक्राल स्वरूप रूप कुद्रत ने इनको दिया है जिने देखते ही शिकार जो है वो लाचार होके वहां खड़ा रहता है या कई बार इनको सामने आना पड़ता है जैसे शेर है, बाग है, चित्ता है इनका स्वरूपी देखो कैसा है शिकार खुद लाचार होके खड़ा रहता है इनके सामने दोस्तों शिकार करने वाले जो पशुपक्षी है या मासाहारी जो पशुपक्षी है उनके देख की रचना ही ऐसी है शिकार को उसे चीरना पड़ता है तो इनको अपने नाखुन की जो रचना है वो बिलकुल अलग है हमारे नाखुन देखो और शिकार करने वाले पशुपके नाखुन देखो बिलकुल अलग नाखुन होते है उसके क्योंकि नाखुन के जरिए इसको चीरना पड़ता है इसके टुकडे करने पड़ते हैं इसी तरह दात देखो हमारे दात और उनके दातों में या दूसरे पशुओं के जो शाकाहारी पशु है इनके दात और शिकारी पशु है इनके दात दोनों के दातों के बारे में आप देखो तो बिल्कुल दातों की रचना भी अलग है क्योंकि मौसाहर एक ऐसा आहार है उसको चीरने के लिए उसको काटने के लिए ऐसे नाखुन और दातों की जरूरत पड़ती है इसके पाचन के लिए भी भुजन के अनुरूप इनके अवयव जैसे जठर है आते हैं इन सब की रचना अलग से की गई है ऐसे भुजन के लिए इनको काफी मंजील काटनी पड़ती है इनको पग दिया है शिकार करने के बाद उसका बंटवारा हो जाता है शिकार किसी एक ने किया है दूसरे लोग उसमें आ जाते हैं तो थोड़ा गुसा इनको दिया है कुछ मामूली लड़ाई जगड़ा होता है इन लोगों के बीच में मावसाहार कनिष्ट आहार है फिर भी कुद्रत ने मावसाहारी पशुपक्षियों की रचना अलग की है फिर भी इनसान जो मावसाहार करता है बहुत बुरा प्रभाव उनकी बाड़ी में पड़ता है बहुत बुरा प्रभाव तो दोस्तों कहने का मतलब यह है पुद्रत ने इस पूथ्वी पर 84,00,00 पशुपक्षियों की रचना की है 84,00,00 पशुपक्षियों की रचना और सभी पशुपक्षियों के लिए अलग अलग आहार भी उन्वन दिया है जो जो पशुपक्षि कुद्रत के दिये हुए अपना ही आहार का भोजन करता है उसमें कहीं पर कोई बिमारी नहीं है कोई बिमारी नहीं है एक इंसान ही ऐसा है कुद्रत के विरुद्ध जाके ना सिर्फ अपना भोजन बलकि सभी पशुपक्षियों का भोजन लेता है ना सिर्फ पशुपक्षियों का भोजन लेता है बलकि मैं तो यूँ कहूंगा सभी पशुपक्षियों को भी अपने भोजन में उन्होंने स्विकार कर लिया है अपना भोजन बना लिया है सभी पशुपक्षियों को भी भोजन बना लिया है तो इसका परिणाम क्या है वो हम अच्छी तरह से जानते है कुद्रत के सहारे जिने वाले पशु पक्षियों में कोई बिमार नहीं है और सिर्फ और सिर्फ इन्सान ही बिमार है तो दोस्तों आईए हम अच्छी तरह से समझे हमारा आहार क्या है कैसे इसको लिया जाए कब लिया जाए तो कभी हम बिमार होने वाले नहीं है पांच तत्वों के अधारित हमारे NDS में जो समझाया गया है इसी प्रकार का हम भोजन लेंगे सुबह में उठते ही उपवास आठ गंटे का इसके बाद में हरी पत्तियों वाला ज्यूस इसके बाद में फ्रूट ज्यूस या फ्रूट खाए सलाड खाए या उसका भी ज्यूस बना ले सबजियों का भी ज्यूस बना सकते हैं सबजियों को भी खा सकते हैं ऐसा भोजन लेंगे तो हमें कोई प्रब्लेम होने वाला नहीं है बिल्कुल कुद्रती आहार पे हमें आना है बहुत सरल ये बाते आदर्निय चोहान सर ने हमें नियू डायेट सिष्टम के जरिये समझाया है अब कई लोगों के सवाल आते हैं इसमें भी कि कैसे new diet system को follow करें दोस्तो चार तरीके से हम new diet system को follow कर सकते हैं जैसे जिनकी बीमारी है, जैसी बीमारी है इसी मताबिक ये system को हम follow कर सकते हैं ठीके आगे देखेंगे काउंसी ये चार तरह की सिष्टम है और हमें किस तरह से फॉलो करना है कल देखेंगे बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तो क्लिप आप सुनो दूसरों को सुनाओ भेजो शिवा का काम है बहुत बहुत धन्यवाद जयतन्दूरस्ति